किसी ने सच ही कहा है, अगर मौसम सुहाना हो तो सफ़र कब कट जाता है यह मालूम ही नहीं पड़ता। अपनी गाड़ी में बैठकर प्रकृति की सुंदरता का आनंद लेते हुए हम अपनी मंजिल तक पहुंच जाते हैं। कई बार अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए हमें ऐसे रास्तों से गुजरना पड़ता है जो कि सीधा मौत को गले लगाने के समान है। जानिए उन पांच रास्तों के बारे में जिनसे गुजरने का मतलब है मौत को दावत देना। नंबर एक, नार्थ यंग्स रोड, बोलिविया। इस रोड को खूनी रास्ते के नाम से भी जाना जाता है। हर साल 100 से 200 लोगों की मौत यहाँ से गुजरते वक्त हो जाती है। नियमित अंतराल पर होती दुर्घटनाओं को देखते हुए सरकार ने इस रास्ते को बंद करना ही ठीक समझा, लेकिन दूसरी ओर जाने के लिए इकलौता रास्ता होने की वजह से इसे दोबारा खोल दिया गया। जेम्स डेल्टन हाईवे, अलास्का। नौसिखियों के लिए इस मार्ग पर गाड़ी चलाना खतरनाक साबित हो सकता है। इस हाईवे की लंबाई लगभग 600 किलोमीटर है। आमतौर पर इस रास्ते से सामान लाने और ले जाने के लिए वाहन गुजरते हैं। इस रास्ते पर ना तो कोई रहता है और ना ही कोई पेट्रोल पंप है। तेज हवा और धुंध के कारण आए दिन इस मार्ग पर हादसे होते रहते हैं। हादसों को देखते हुए छोटे वाहनों को इस मार्ग पर ले जाना प्रतिबंधित है। अटलांटिक ओशियन रोड, नार्वे। यह मार्ग समुद्र के ऊपर बना हुआ है। यात्रा के सुगम होने के बावजूद भी यहाँ कदम कदम पर खतरा मौजूद है। इस मार्ग पर की गई एक छोटी सी चूक भी आपकी जान ले सकती है। नियंत्रण खोने के कारण कई बार लोगों की गाड़ियों के समुद्र में गिरने की घटनाएं सामने आ चुकी है। स्टेलवियो पास, इटली। यह सड़क अपने टेढ़े मेढ़े घुमाव और 1808 मीटर लंबी ढलान की वजह से दुनिया भर में जानी जाती है। बड़े से बड़े चालक भी इस रोड पर जाने से कतराते हैं। नियंत्रण खोने की वजह से कई बार गाड़ियां इस रोड से खाई में जा गिरती है। आए दिन होने वाले भूस्खलन इस मार्ग को और भी खतरनाक बना देते हैं। थ्री लेव जिग-जैग रोड, भारत। 30 किलोमीटर लंबी इस सड़क में 100 से ज़्यादा घुमावदार रोड है। यह रोड दुनिया सबसे खूबसूरत और खतरनाक सड़कों में से एक है। हिमालय की ऊंचाइयों पर बनाई गई ये सड़क भारत और तिब्बत के रेशम व्यापार के लिए मुख्य मार्ग है। समुद्र तट से ग्यारह हजार मीटर ऊंचाई पर स्थित इस सड़क पर हिमपात और भूस्खलन का खतरा हमेशा बना रहता है। दोस्तों, आपको मेरी वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा और और भी आने वाली वीडियो देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। और अब हम मिलते हैं आपको अगली वीडियो में।